Hello everyone, welcome back. Placement series में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Accenture के कोडिंग क्वेश्चन के बारे में। देखिए, जिस क्वेश्चन के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये मल्टीपल कंपनीज ने इस क्वेश्चन को अपने कोडिंग राउंड में पूछा है। चलिए जानते हैं ये क्वेश्चन कौन सा है। देखिए, ये क्वेश्चन है द डिफरेंस ऑफ सम, जिसमें एन एन हमारा क्या आर्गुमेंट्स हैं, ये की हैं, दोनों क्या हैं, दोनों इंटीजर हैं। Two integer, the function accept two integer N O M as argument. Find the sum of all the number in the range from 1 to m, both exclusive, that's are not divisible by n। यानी कि हमारे पास दो इंटीजर हैं n o m, हमको रेंज दे रखी होगी जहां से एक से लेकर स्टार्ट करना है, कहां तक जाना है, m तक जाना है, ठीक। और रिटर्न हम लोग के पास जो नंबर होगा उसको divisible not divisible by n, यानी कि कोई जो नंबर होगा वो वो उससे डिविजिबल नहीं होगा। हम लोग को क्या करना है, return the difference of sum of integer not divisible by n with the sum of divisible by n, ठीक है। यानी कि हमारे पास एक नंबर होगा जो कि n होगा, n हमारा कुछ भी हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है। हमारे पास m होगा, यानी कि हमारा रेंज होगा वन से लेकर m तक, m हमारा पर्टिकुलर रेंज होगा। हमको ये बताना है कि ये नंबर, ये जो जो n है, n इक्वल टू जो नंबर हम लोग को गिवन होगा वो इस रेंज में नंबर से जो डिविजिबल हो रहा होगा उसका सम कर देंगे। जो डिविजिबल हो रहा है, यानी कि अगर हम लोग डिविजिबल हो रहा है, जो डिविजिबल हो रहा है तो उसका क्या कर देंगे हम लोग, सम कर देंगे, ठीक। और जो नहीं डिविजिबल हो रहा, नॉट डिविजिबल हो रहा है, ठीक, जितने बचे होंगे m तक, जितने रेंज के जितने नंबर बचे होंगे जो डिविजिबल नहीं हो रहे होंगे n से, ठीक, उनका हम लोग सम कर देंगे। उनका सम करने के बाद दोनों का डिफरेंस ले लेंगे और हमारा एक पर्टिकुलर क्या आ जाएगा, आउटपुट आ जाएगा। उसी आउटपुट को हमको क्या करना है, प्रिंट कराना है। ये क्वेश्चन कह रहा है। अब एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे गिवन है, ठीक, एग्जाम्पल नंबर वन गिवन है जहाँ पे n की वैल्यू हम लोग को फोर गिवन है और m ट्वेंटी तक गिवन है, यानी कि हमारी जो रेंज होगी वन से लेकर ट्वेंटी होगी, ठीक, वन से लेकर वन टू ट्वेंटी हमारी क्या होगी, रेंज होगी, ठीक। अब क्या बता रहा है कि हमको यहाँ पे दो चीज दे रखी है, नॉट डिविजिबल बाय एन, यानी कि वो नंबर एक से लेकर बीस तक जो एन से डिविजिबल ना हो, यानी कि फोर से डिविजिबल ना हो, और sum of n divisible number by n, यानी कि वो नंबर जो एन से डिविजिबल हो कहाँ तक रेंज, वन से लेकर ट्वेंटी तक, उनको उन दोनों का डिफरेंस करना है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक ले लेंगे कि जो डिविजिबल होगा, डिविजिबल नंबर होगा जो फोर से, वो क्या क्या है, ठीक। एक से लेकर क्या क्या डिविजिबल होगा फोर से, फोर डिविजिबल होगा, एट डिविजिबल होगा, ट्वेल्व डिविजिबल होगा और सिक्सटीन डिविजिबल होगा और ट्वेंटी डिविजिबल होगा, ठीक। इन दोनों को अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो हमारा कितना आ रहा है, सिक्सटी आ रहा है, ठीक। नाउ सेम हम लोग क्या करेंगे, अब जो नॉट डिविजिबल नहीं हो रहे हैं एन से, यानी कि फोर से डिविजिबल नहीं हो रहे हैं, नॉट डिविजिबल हम लिख देंगे, ठीक। तो वो कौन से हैं, नॉट डिविजिबल क्या होगा, एक से स्टार्ट करना तो एक भी नहीं होगा, दो भी नहीं होगा, तीन भी नहीं होगा, चार ऑलरेडी हो चुका डिविजिबल तो फाइव होगा, सिक्स होगा, सेवन होगा, एट नहीं होगा, नाइन होगा, टेन होगा, इलेवन होगा, ट्वेल्व हो चुका, थर्टीन होगा, प्लस फोर्टीन होगा, फिफ्टीन होगा, देन सेवनटीन होगा, देन एटीन होगा, देन नाइनटीन, ये हमारे हैं। और इसका टोटल जो सम होगा, इन सबका जो सम होगा वो होगा वन फिफ्टी, ठीक। हम दोनों के सम निकाल लिए हैं, नॉन डिविजिबल के और डिविजिबल के। अब हम लोग को डिफरेंस निकालना हो तो वन फिफ्टी माइनस सिक्सटी, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा नाइन्टी, और नाइन्टी हमारा क्या होगा, आउटपुट होगा। यही हमारा क्या है, आउटपुट है, यही हमारा आंसर है, ठीक। Same example simple number input दूसरा रखा है, दूसरा एग्जांपल दे रखा है, इसमें भी हम लोग एन तक जाना है, ठीक। जो डिविजिबल होंगे वो है तीन होंगे, छः होगा, ठीक, नाइन होगा वो डिविजिबल होंगे, अदरवाइज बाकी जो बचे हुए हैं एक दो चार पाँच वो डिविजिबल नहीं होगा, उन दोनों का सम कर देंगे और डिफरेंस निकाल देंगे। यही कॉन्सेप्ट को हमको coding में इंप्लीमेंट करना है। अब कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वो देखते हैं, ठीक। इसको पहले इरेज कर लेते हैं। नाउ हम लोग न्यू पेज लेते हैं। नाउ यहाँ पे हम लोग coding, अब जिस coding में इंटरेस्ट है, यानी कि अगर आपको सी प्लस प्लस आता है, जावा आती है, सी शार्प आती है, सी हैश आती है, python आती है, आप उसमें इसमें काम कर सकते हैं, ठीक। सबसे पहले coding क्वेश्चन क्या कह रहा था, हम लोग का फंक्शन था डेफ, जिसका नाम था डिफरेंस, डिफरेंस ऑफ सम, हम शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं, जिसमें हम लोग दो आर्गूमेंट थे, कौन कौन से एन ओ एम आर्गूमेंट थे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इनिशियलाइज करेंगे उस किसके लिए कि initialize the sum of number divisible और नॉट डिविजिबल बाय एन, ठीक। तो उसके लिए हम लोग एक वेरिएबल लेंगे सम, जो डिविजिबल है, ठीक, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं, हम लोग सम करेंगे और हम लोग लूप लगाएंगे I for I in, I in हमारा रेंज होगा, रेंज हमको पता थी, रेंज का क्या पता थी कि हम लोग को एक से लेके चलना है कि एम प्लस वन तक चलना है, ठीक। नाउ और यहीं पे हम लोग एक लूप लगाएंगे, सॉरी कंडीशन लगाएंगे, कंडीशन लगाएंगे if I percentage n equal to equal to zero, ठीक। ये हमारा किसके लिए हो गया, सम डिविजिबल के लिए हो गया। अब हम लोग चेक करेंगे सम नॉट डिविजिबल के लिए, नॉट डिविजिबल के लिए लगाएंगे तो उसके लिए भी होगा, हम लोग sum I for I in range I m plus one, m plus one, और यहीं पे कंडीशन लगेगी if I percentage modulus not divisible by zero, यानी कि जो जीरो नहीं होगा, यानी कि आ, जो एन होगा वो डिविजिबल नहीं होगा, इक्वल टू इक्वल टू जीरो नहीं दे रहा, तो हम लोग ये पूरा कंडीशन किसके लिए होगा, sum of not divisible by जो नंबर डिविजिबल नहीं हो रहा, ठीक। उसके बाद हम लोग को क्या करना था, दोनों को डिफरेंस लेना था। दोनों को डिफरेंस कैसे लेंगे, हम लोग एक वेरिएबल होगा डिफरेंस का, देन हम लोग sum div minus sum not divisible by, ठीक, देन हम लोग इसको ही क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे, रिटर्न हम लोग को जो हम लोग का आंसर आ गया डिफरेंस में उसी को क्या कर देंगे हम लोग, रिटर्न करा देंगे, ठीक। नाउ ना समझ में आ गया। अब ये आपको समझ में आया तो मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। हमारे पास दो एक्सप्लेनेशन करता हूँ मैं कि द फंक्शन, जो फंक्शन हमारे पास क्या है, डिफरेंस ऑफ सम है, जिसमें हम लोग को दो आर्गुमेंट है, जिसको जो कि एन ओ एम है आर्गुमेंट हमारे पास है। हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, sum of number divisible by n और the sum of number not divisible by n using the list comparison में का इस्तेमाल करके हम लोग कैलकुलेट करेंगे। अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, मैंने एग्जाम्पल आपको दिखा दिया हूँ कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि जो नंबर डिविजल यानी कि हम जो हम लोग की एन ओ एम वैल्यू होगी, एम क्या होगी, एन हमारा दे रखा होगा रेंज कि कहाँ तक जाना है, और एन हमारा क्या होगा, जो चीज़ डिविजिबल और नॉन डिविजिबल बाई होगी उस रेंज तक, वो चीज़ हमारा यहाँ पे लेना है, ठीक। नाउ अगर हम लोग बात करें, ठीक, हम लोग इस लाइन को क्या कह रहे हैं, ये हम लोग सम ऑफ नंबर कर रहे हैं जो डिविजिबल और नॉन डिविजिबल बाई जो वैल्यूज हो रहा है, यानी कि एन से जो हो रहे हैं। हम लोग ने क्या किया, रेंज किया, रेंज हमको पता है कि वन से लेकर एम तक जाना है, तो हम लोग ने एम कर लिया, फिर उसके बाद हम लोग ने कंडीशन लगा दिया। जो चीज़ डिविजल होगी ना वो जीरो हो जाएगा। जो चीज़ आपको कंडीशन पता हो, ऑलरेडी होगी कि अगर जो डिविजल होगा तो हमको क्या देगा, जीरो देगा इक्वल टू, ठीक, वो होगा। अगर नौ, अगर जो डिविजल नहीं होगा वो जीरो नहीं देगा, तो इसलिए हम लोग ने दोनों कंडीशन लगा ली हैं। दोनों कंडीशन के बाद हमको जो सम आएगा इसमें स्टोर हो जाएगा और इसमें स्टोर हो जाएगा नॉट डिविजिबल। हम दोनों का क्या कर लिया, डिफरेंस कर लिया, जो डिफरेंस आएगा वो इसमें स्टोर हो जाएगा डिफरेंस में, और इसी डिफरेंस को हम लोग ने क्या कर दिया, रिटर्न करा दिया, ठीक। यही हमारा मेन कॉन्सेप्ट है। Thank you everyone.